हलो दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है आज हम फाइव टॉप सेंटेंसिस की जनकारी हसल करेंगे जो आए दिन बोलने के क्रम में इस्तेमाल होते हैं जैसे ठीक से बैठों, कहीं गिरना जाओ sit well, lest you should fall down ठीक से बैठों, कहीं, गिरना जाओ you need to be cautious, तुम्हें सावधान रहने की जरूरत है उसे डाट पढ़ने वाली है he is to be scalded he is to be scalded, उसे डाट पढ़ने वाली है because he didn't do his homework क्योंकि उसने homework नहीं किया as said to him by his respective teacher जैसे कि उसके शिक्षा के द्वारा कहा गया था फिर भी उसने homework नहीं किया मैंगर जी बोलने में अभ्यास्त हो I am accustomed to speaking English I am accustomed to speaking English no one speaks as nicely as I speak कोई उतना ढंक से नहीं बोलता जितना ढंक से मैं बोलता उसे ज्यादा बोलने की अदत है He is in the habit of speaking more He is in the habit of speaking more उसे ज्यादा बोलने की अदत है Such persons be isolated ऐसे लोगों को दूर रखने चाहिए मैस वस फेल हो गया होता I would have failed this year I would have failed this year but didn't fail लेकिन फेल नहीं हुआ Thanks God इसके लिए God को धन्यवा दोस्तों इस प्रकार से हमने 5 top sentences के बारे में जानकारी हाचल के यदि वीडियो सलकता है दो प्रीज Like, Share, Subscribe and Comment Thank you